नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आज के वीडियो में दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम अपने चैनल के मध्यम से गाओं में गाओं के लोगों की जीवन से संबंधित बहुत सारी चीजी है मैं दिखाता रहता हूं और गाओं में जो लोगी किसानः करते हैं किस तरह की दिकते जेहल करके वेदा करते हैं । दोश्तों कि दिखाई में दोस्तों आउस टायार करने ठान इकुराश्य करने में कितनी कितने चल्लेंज लोग उठाते हैं अन्ति कने की तियार होती है के दोस्तों धान एक बहुत ही मुक्ह फशण है क्योंकि धान से सबसे टावल पैदा होता है वह बहुत बड़ी工作 में लोगों को लिकिने मदद करता है और धान की फसल के लिए धान की नर्सरी जो होती है किसान सबसे पहले नर्सरी त्यार करता है और नर्सरी त्यार करने के बाद धान के जो पौधे होते हैं उसको निकाल करके जिस भी खेत में रुपाई करनी होती है उसकी रुपाई करता है तो सिधी सी बात है दोस्तों की अगर धान की नरसरी अच्छी है, स्वस्थ है, निरोगी है, मजबूत है और अच्छी किस्म की है तो ही धान की फसल की अच्छी होने की संभावना बढ़ती है और धान की नरसरी को त्यार करने में कई तरह की मेहनत, कई तरह की मुसीबत, कई तरह की चैलेंज से किसानों को गुजरना पड़ता है और आज हम आपको उनी सारी बातों के बारे में अपने आज के वीडियो के माध्यम से दिखाने वाले हैं आपके सामने वीडियो में यह नरसरी दिखाई दे रही देखें यहां से वहां तक नरसरी लगी हुई है धान की और आपको धान के पौधे भी यह दिखाई दे रहे हैं हरे भरे दान के जो पौधे होते हैं बहुत ही नाजुक होते हैं और उनको पानी की जरूरत हमेशा रहती है इसलिए आप देख पा रहे हैं कि यहां पर पंपिंसेट पाइप का विवस्ता है र्दिन इसको जो है इसके मातध्यम से हम अपने थान की क्यारी में धान की नरकी क्यारी में पानी से सिचाइबारी कि किने हैं पांइ ककि मि'llाने लगते हैं उनकी ग्रोथ अच्छी नहीं होती है दोस्तों खेती बारी करने के लिए तो बहुत सारे चैलेंज होते हैं बहुत सारी प्रक्रियाय होती हैं हर तरह की मेहनत आदमी करता है किसान करता है जैसे खेत को तयार करना उसमें खाद पानी डालना उसकी निराय गुड़ाई करना समय समय से लेकिन उसके अलावा एक बहु सारे आवारा पसु आवारा ममेशी यानि को खूले पसु जैसे गाय के बच्छडे साड़े सब बहुत ज्यादा मातरा में घुंगते रहते हैं नीली गाय जो जंगली गाय होती है वो घुंगते रहते हैं और उनसे फसनों को बचाना एक बहुत बड़ी समस्या आजकल हम में धान की नर्सरी बचाने के लिए बांस के सुखह हुए और आ इसापर तकRI-ld चारों सोघ्राइब 14 गाया है क्योंकि दोस्तों नर शळी आगर सही होगा तब ही जाके आगे किसान अपने धान की फसल कि रोपाई कर पाएगा अगर नर्शरी खराब हो गई तो आगे की पूरी फसल चपट हो जाती है और अभी यह जून का महीना चल रहा है नर्शरीयां सभी लोगों ने लगा रखी है अपनी और हर तरह की सुरच्छा के लिए जा अब देख पा रहे हैं और इसके साथ साथ लोग जो है पस्वहों से बचाने के लिए और भी कई तरह के काम करते हैं जैसे रात को आकर के रखवाली भी कर लेते हैं कि कहीं कोई जानोर आकर के हमारी नर्शरी को नुकसान तो नहीं पूचा रहा है तो दोस्तों आपने कि चैलेंज तो रहते हैं कि छोटी नर्शरी में ही मान लीजय कि कई तरह करते हैं कि और खेत की अच्छी सचेजादा है सबस्क्राइब तो किसानी में रहता ही है लेकिन अंचाहा जोई समय नया कि आ गया है जिसमें ना कोई दवा काम करती है और नाहीं कोई खाद पानी उसमें काम करता है जो यह पसुम से देख करके आपको पुछ को अन्मान लग रहा होगा कि खेती बारी करना अनाज पैदा करना कोई इतना आसान काम नहीं है बहुत सारे चैलेंजों से बहुत सारी मुसीबतों से बहुत सारी प्रक्रियाओं से खेती बारी करने वाले लोगों को या किसानों को गुजरना पड़ता है तब जाके अनाज त्यार होता है जून का महीना इसलिए इतनी तरह से इतनी तयारी किसानों को करने पड़ती है और इस तरह से बैर केटिंग लगा करके किसान अपने हम लोग अपने जो है नरसरी की रच्छा करते हैं अब देख रहे हैं तो दोस्तों जैसा कि हम लोग भी बात चित कर रहे थे कि नर्शरी का स्वस्था और सुरच्छित तयार होना किसानों के लिए या धान की खेती के लिए बहुत ही आवस्यक है तो आप समझ सकते हैं कि अगर मालिजे कीसी भी कारण से जाहे किसी किसी रोग से या इस तरह से खुले जानवरों से अगर हमारे नरसरी को न्युक्सान पहुंचता है तो हम ततकाल एक महीने की प्रक्रिय Т्यान किसान कर. यही कारण है कि कोई भी रिस्क किसान नहीं लेता है और हर सम्बाव कूसिस करता हुए हमाई नर्सरी समय से और स्वस्था और सुरच्षित त्यार हो जाए यही कारण है कि इस तरह से देखे छा के लिए बास और बल्ली लगा करके इस तरह से बईरिकेटिंग हम अपने धान की नर्शरी को बचाने के लिए करते हैं क्योंकि हम कोई रिस्क नहीं ले सकते कि हमारा जो नर्शरी है वो खराब हो जाएगा तो हम ततकाल उसको फिर से तयार कर लेंगे दोस्तों आज के वीडियो में जो आपको दिखाना चाहते थे हुंने दिखा कि किस तरह से अपनी नर्शरी को बचाने के विए क्या-क्या तैयारी किसान करता है कि सब्सक्राइब आप सभी को आज का वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें, अपने दोस्तों में जान पहिजान के लोगों में, ताकि जो भी चीजे हम गाओं की अपने चैनल के माध्यम से पहुंचाना चाहते हैं, अधिक्तित लोगों तक उन तक पहुंच सके, और आप अपने कमेंट हमें जरूर दिया अपने की अपने चीजे हमें, पहुंचाना बाहिन सकते हैं, त ke जब अपने चैनल के उन जरूर दिया भी चैनल के लिए।